बच्चे स्वागत है हमारे bright education के यूट्यूब चैनल में। देखिए ये 2021 का इंग्लिश का स्पेशल एग्ज़ाम का पेपर है। आप लोग कमेंट कर रहे थे कि सर पेपर दीजिए। सिर्फ मैं पेपर ही नहीं दूंगा और बहुत सारे बातें बोलूँगा जिसको आप अपने पढ़ाई में अप्लाई कीजिए। देखिए एग्ज़ाम तो नियरली है, एग्ज़ाम बहुत आ, सामने आ चुका है। आपका फर्स्ट वीक से एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा मार्च का, मतलब दो महीने हाथ में है, सिर्फ टू मंथ। ये टू मंथ देखते ही चला जाएगा। सिलेबस कवर हुआ नहीं है आपका। आप लोग सोच रहे थे पेंडेमिक की वजह से इस बार भी हमें भी पास करा दिया जाएगा। देखिए हमेशा ऐसी परिस्थिति नहीं रहेगी। मैं आशा भी करता हूँ कि ना भी हो और एग्ज़ाम होना चाहिए। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन किस टाइप के क्वेश्चन थे। पहला क्वेश्चन है choose the meaning of underline words the following sentence from among the alternative given the brackets. यहाँ पे जो अंडरलाइन वर्ड्स में अंडरलाइन में जो वर्ड दिए हुए हैं वहाँ पे से यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए गए हैं। इन तीनों में से इसका मीनिंग आपको ढूंढना है कि क्या होगा। ठीक है, इम्पोर्टेंट होगा ही नहीं। ये राइट है, बच्चे ने राइट लिखा था, ठीक है, तो आप भी लिख ले इसको। इसके बाद एक ट्रू और फॉल्स का क्वेश्चन है, ये आप कीजिएगा। टी फ्रॉम आसाम से है, आ, कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है वो करना है। इसके बाद दिया है choose the correct answer from among the alternative given, complete the sentence give below. यहाँ पे अंडरलाइन दिया हुआ है, यहाँ पे एक सेंटेंस आपको लगाना है ताकि वो जो सेंटेंस है पूरा बने। मैं कहना क्या चाहता हूँ, इसलिए कहता हूँ कि आप जब वीडियो देख रहे हैं तो मेरा कुछ बातें हैं उसको अप्लाई कीजिएगा। एग्ज़ाम में जितने भी क्वेश्चन आते हैं, एग्ज़ाम में जितने भी क्वेश्चन आते हैं ना, वो क्या होता है, जो आप जो पढ़ चुके हैं ना, आप अगर पर, पहले जो पेपर है ना 2018 का पेपर, 19 का पेपर, 15 का पेपर, वहीं से क्वेश्चन को एग्जामिनर देता है, वहीं से क्वेश्चन को देता है। मतलब जो जो पेपर पहले हो चुका है उन्हीं पेपर से क्वेश्चन को उठा के दिया जाता है। आपको ये लगता नहीं है। आप लोग क्या कहते हैं कि नहीं जो हो चुका है, जिस तरह रिसेंटली एग्जाम हुआ था 2020 का, 2020 का पेपर 2021 का स्पेशल एग्जाम में दिया था, वो क्वेश्चन का पे, वो क्वेश्चन ही दिया था। लेकिन आप लोग कहेंगे सर ये तो अप्लाई नहीं होगा, अगले साल ये क्वेश्चन आ चुका है, इस बार नहीं होगा, इस बार आएगा ही नहीं। ये आप लोग, ये भ्रम है आप लोग का, ये ऐसा मत सोचे। ये देखिए, ये क्वेश्चन देखिए ना, what did the Lencho do throughout the morning, what did he see in the north east. Question जो है 2018 में आ चुका है, 2018 का क्वेश्चन को दे दिया गया है। अब बताइए ये 2021 का जो स्पेशल एग्जाम में जो बच्चा अटेम्प्ट हुआ था वो अगर आगे का पेपर करके गया होगा, मतलब आगे का पेपर पढ़ के गया होगा, तो आराम से लिख सकता है बच्चा। वो जानता है कि मैं ये क्वेश्चन, ये आंसर मेरा ऑलरेडी कंप्लीट है, मैं टेस्ट भी लगा चुका हूँ, तो वो आराम से लिख सकता है। उन्हीं बच्चे का मार्क 95, 99 आता है जो हार्डवर्क करते हैं, सिलेबस कंप्लीट करते हैं, प्लस प्रीवियस पेपर करते हैं, प्लस टेस्ट पेपर लगाते हैं, मतलब पूरी की पूरी हजम कर जाना। उन्हीं बच्चे का एग्ज़ाम में मार्क 95 लाता है एक एक सब्जेक्ट में, 99 लाता है एक एक सब्जेक्ट में, डिस्टेंशन मार्क, लेटर, ये सब उन्हीं का रहता है जो थोड़ी सी मेहनत करता है। सिर्फ पढ़ लेने से नहीं होता है, पढ़ने का भी रास्ता मालूम होनी चाहिए। देखिए अभी देखिए रास्ता यही है कि आप लोग जितना पढ़ा पढ़े हैं, पढ़ाई हो चुका है, उसको बंद कीजिए। अब बस टेस्ट पेपर लगाइए या प्रीवियस पेपर का जो भी क्वेश्चन है उसको याद कीजिए। अब मैं बताता हूँ ये 2018 में आया हुआ था कि नहीं, ये प्रूफ भी दिखाना चाहता हूँ मैं, ज़रूर देखिएगा। ये देखिए 2018 का इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर, हालांकि पेपर की हालात थोड़ी बिगड़ी हुई है, उससे कोई मतलब नहीं है हमें, पेपर से मतलब है। 2018 की पेपर है, यहाँ पे देखिए ये वाला देखिए, देख रहे हैं ये वाला, ये मैं यहाँ पे 21 दे के रखा हूँ क्योंकि ये 18 का क्वेश्चन ये 21 में भी आया। तो यही वाला क्वेश्चन था ना, what did the Lencho do through the morning, what did he see in the north east. देखिए यही क्वेश्चन था, सेम क्वेश्चन भाई, सेम क्वेश्चन, कोई चेंज नहीं है, यही क्वेश्चन दे दिया था 2021 के एग्जाम में। मतलब मैंने बहुत एनालाइज किया, बहुत पेपर है मेरे पास, बहुत सारा पेपर है, 15 से लेकर 21 तक का पेपर मेरे पास है, घर में पड़ा हुआ है, मेरे सामने है, मैंने सबको देखा, इसके बाद ही वीडियो बना रहा हूँ। मतलब इतना ढूंढा भी नहीं, मैंने देखा, मुझे खुद लगा सब क्वेश्चन एक ना एक ईयर से उठा कर दिया गया है, सब क्वेश्चन, ठीक है, सब क्वेश्चन एक ना एक ईयर से उठा के दिया गया है। तो ये यही दिखा रहा था मैं, यही वाला क्वेश्चन था। इसके बाद देखिए ये जो क्वेश्चन है ये प्री फाइनल का क्वेश्चन है, ये प्री फाइनल का क्वेश्चन को उठा के डाला गया है। क्या बोलूं, हाफ ईयरली का क्वेश्चन में भी यही क्वेश्चन आया था, हाफ ईयरली में भी। मैं कहूँगा आपको विश्वास नहीं होगा, आपको प्रूफ चाहिए, लेकिन प्रूफ अब क्या दूं, एक प्रूफ दे दिया बस डेमो के तौर पे, ताकि आपको विश्वास हो। अगर विश्वास नहीं हो रहा तो आपकी मर्जी, पढ़े या ना पढ़े, या आपकी मर्जी। यहाँ पे देखिए फोर नंबर जो क्वेश्चन है ये भी आ चुका है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है, वो हाफ ईयरली का एग्जाम हो, प्री फाइनल का एग्जाम हो। ये तो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आया है। आप लोग विश्वास करें या ना करें, ये आपकी मर्जी है। तो इसलिए ये क्वेश्चन को पढ़ लें। What according to Mandela is brave man, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये देखिए क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन थोड़ी सी, हाँ ठीक ही है, थोड़ी सी बुक के अंदर से, बुक से ही है क्वेश्चन। एक आध दो क्वेश्चन तो हमेशा हर साल रिपीट होते हैं, मैं क्या बोलूँ। और ये सब क्वेश्चन आप कर जाइए, कोई भी असुविधा होता है मुझसे आप अपना कमेंट जरूर लिखिएगा। यहाँ पे देखिए ये राइमिंग वर्ड तो बहुत इजी है, ये आ, आता ही होगा आपको।
ये सब क्वेश्चन आया हुआ था, अब जरूर कर ले, बार बार कहता हूँ। ये 5 मार्क का क्वेश्चन को मैं क्या कहूँ, <laughs> चलिए फिर भी बतला ही देता हूँ मैं, जब बतलाना। ये 2021 का स्पेशल का, स्पेशल का पेपर है, ये आप लोग देखिए, ये स्पेशल पेपर 2021 का एग्जाम हुआ वो मैं दिखा रहा हूँ। ये वाला जो क्वेश्चन है, as it is question, copyright question 2015 का एग्जाम में आ चुका है। ये क्वेश्चन 2015 का एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। इसके बाद, अ, अजबुल makes the scheme with report, ये वाला क्वेश्चन छोड़िए, ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन भाई कंपार्टमेंटल में दे दिया था, कंपार्टमेंटल के एग्जाम में दिया था, फाइनल के एग्जाम में दिया था। ये भी प्रीवियस क्वेश्चन है, ये भी प्रीवियस क्वेश्चन है। अब बताइए जो बंदा एग्जाम दे रहा है, जो बच्चे एग्जाम दे रहे थे 2021 में, वो अगर पहले का पेपर सोल्व करके गए हैं, ये मेरा खुद का स्टूडेंट ही सोल्व करके गया था दोनों। और देखिए, सॉरी ऊपर वाला देखिए, मैं खुद कहता हूँ, मेरा खुद का स्टूडेंट ही सोल्व करके गया था, मैं जिस, आ, मेरे पास ही पढ़ता था। तो अब देखिए ये वाला क्वेश्चन, वो टिक भी किया है, <laughs> हाँ, बच्चे ने टिक भी किया है कि इसको मैं लिख चुका हूँ, और टिक यहाँ भी, भी टिक किया कि ये लिख चुका हूँ। ये क्यों लिखा था दोनों? क्योंकि मैं ऑलरेडी प्रीवियस पेपर का जितना क्वेश्चन था उसका पूरा का पूरा मैं दे चुका था, उसको इम्पोर्टेंट यहाँ तक के आंसर क्वेश्चन सब दे चुका था, वो पढ़ के याद कर चुका था, ये भी उसको अच्छी तरह याद था, ये भी अच्छी तरह याद था। तो बच्चे ने दोनों को अटेम्प्ट किया और मुझे भी अच्छा लगा कि बच्चे ने जो आया वो एज it is लिखा उसने और उसे फुल मार्क भी मिला। देखिए आप जब, अ, क्वेश्चन को, उम, जैसा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आंसर देते हैं तो आपको मार्क, अ, में कोई कटौती नहीं हो की जाती है, मार्क फुल ही दिया जाता है। अब बोलेगा सर हैंडराइटिंग, हाँ हैंडराइटिंग, अम, हम ये नहीं कहता कि हैंडराइटिंग अच्छी ही होनी चाहिए, बहुत सुंदर दिखना चाहिए, उतना नहीं, बस एग्जामिनर को समझ में आना चाहिए कि आपने माई लिखे हैं, पॉइंट लिखे हैं, गोइंग लिखे हैं, जिस तरह लिखे हैं। आप अगर अजबुल लिख रहे हैं, अब इस तरह लिखिए कि ताकि समझ आए, बस समझने, अगर समझ आता है तो आपको मार्क पूरा दे दिया जाता है, पूरा का पूरा ही मार्क दे दिया जाता है, ठीक है। तो बस ये भी कंफ्यूजन दूर कर दिया मैंने। ये क्वेश्चन देखिए, फिलिंग द ब्लैंक्स में क्वेश्चन इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं। ये जो फिलिंग द ब्लैंक्स है ये डिटर्मिनर्स है। डिटर्मिनर्स देखिए मैं क्या कहूँ, अब हो रही ग्रामर की, अ, पोर्शन। ग्रामर आपको करना किस तरह है, बहुत सारे स्टूडेंट का कंफ्यूजन है, ग्रामर के लिए स्पेशल, अ, ट्यूशन लेते हैं, इसके बावजूद भी मार्क नहीं आ पाता है, समझ नहीं पाते हैं। देखिए थोड़ी सी बेसिक आपको मालूम हो जानी चाहिए डिटर्मिनर्स है क्या, अप्लाई कैसे किया जाएगा, कहाँ पे क-, कौन सा डिटर्मिनर्स यूज़ होता है, सिंगुलर प्लूरल, ये सब आपको बिल्कुल समझ में आ जाना चाहिए। ये एक बार आपको रीड करना ही पड़ेगा, समझना पड़ेगा कंसेप्ट। वो जब आपको बेसिक, अ, मालूम हो जाएगा, इसके बाद आप 1993 से, 1993 से 2021।
तक का बहुत सारा डिटर्मिनर्स ऑलरेडी ऑनलाइन में पड़ा हुआ है। मैं खुद भी वीडियो बनाया हूँ, डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दूंगा ग्रामर का लिंक, मैं वो, वो वीडियो में एक्सप्लेन भी किया हूँ। तो वहाँ पे सोल्व करना है आपको, कुछ नहीं करना है, सोल्व करना है, क्या कहाँ पे क्या अप्लाई हो रहा है। जिस तरह ये फ्यू, ये ए फ्यू, the few और फ्यू, यहाँ से तो एक क्वेश्चन हर साल बनता है भाई, हर साल few, a few, the few, ये तीनों में से एक का अप्लाई किया ही जाता है और वो क्वेश्चन बनता ही बनता है। ए एन का यूज आर्टिकल के अंदर आता है। देखिए आर्टिकल मैं बहुत ही बारीकी से एक्सप्लेन किया हूँ, बहुत अच्छे से समझाया हूँ। आर्टिकल, आर्टिकल से एक क्वेश्चन तो हमेशा बनता है, ठीक है। ये भी the article का यूज हो जाता है, लेकिन वाटर है, ये बच्चे ने ये बिल्कुल राइट लिखा है, ए एन ही होना चाहिए। तो यही कहता हूं कि कंफ्यूजन की कोई, अ, मतलब होना ही नहीं चाहिए कंफ्यूजन, भाई आएगा क्यों, ठीक है। इसके बाद, अ, बात करूं कि ये प्रीपोजिशन, पहले डिटर्मिनर प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन भी बिल्कुल डिटर्मिनर जिस तरह आप पढ़िएगा प्रीपोजिशन को भी उसी तरह पढ़ना है। प्रीपोजिशन भी 1993 से 2021 तक का बहुत सारा आ चुका है एग्जाम में, वो आपको सोल्व करना है। अब करना है किस तरह, मैं खुद कराऊंगा, मैं खुद कराऊंगा, इसलिए कहता हूं वीडियो को आप एक लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर, कुछ करें ना करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें ताकि आपको आपका ही फायदा होगा, ठीक है। मुझे खुद, अ, मतलब आप लोग ही, अ, डिमोटिवेट कर देते हैं, इसलिए मैं वीडियो वगैरह इतना बनाता नहीं हूँ, क्योंकि मैं देखता हूँ, अ, लाइक तो बहुत कम रहता है, व्यू आ भी जाते हैं तो लाइक रहता नहीं है, शेयर भी आप लोग करते नहीं है, तो आप लोग को शेयर भी करना चाहिए। आप हमें भी सपोर्ट करें, हम आपको सपोर्ट करेंगे। थोड़ी सी हमें सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी बस आपको बस वो शेयर कर देना है, एक लाइक, और सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। मैं खुद बहुत मेहनत करना पड़ता है, इतना सारा पेपर का एनालाइज करके फिर आपको समझाना, तभी तो आप, अ, समझिएगा, नहीं तो बिल्कुल सी पेपर दिखा दूंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो वही कहा मैंने कि ये सब आपको किस तरह करना है ग्रामर। और रही बात ये कि करेक्ट टेंस का, करेक्ट टेंस तो कॉपीराइट है, कॉपीराइट मतलब ये बहुत बार एग्जाम में आया है, ये बहुत बार एग्जाम में आया है, ये पहले का ही दे दिया गया है, ये दोनों तो पहले का ही है। बहुत पे-, कितना बार एग्जाम में आया है मैं क्या कहूँ, मैं दिखाऊंगा, मैं खुद कराऊंगा और मैं कहता भी जाऊंगा। मैं बार बार कहता हूँ ये सब ग्रामर मैं खुद कराऊंगा, लेकिन मैं बेसिक इतना बतलाऊँ ना बतलाऊँ, लेकिन मैं डायरेक्टली 2021 तक जो भी आया है 1993 से लेकर वो मैं एक्सप्लेन करते चलूँगा और वो दिखाऊंगा भी, पीडीएफ भी दे दूंगा, आप लगने से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, नहीं तो पीडीएफ ले लीजिएगा, और लिखना चाहते तो लिख लीजिएगा, ये आपकी मर्जी है। नरेशन हर साल आता है। नरेशन में एक मतलब एक इनडायरेक्ट रहता है, एक डायरेक्ट नरेशन, दो एग्जामिनर का ये हमेशा से ऐसा ही है कि एक बना के दे देगा, इनडायरेक्ट देगा, एक डायरेक्ट देगा। डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में लीजिए, इनडायरेक्ट को डायरेक्ट में लीजिए, बस ये करना ही पड़ता है। वॉइस चेंज, बहुत सारे स्टूडेंट को वॉइस चेंज नहीं आता है। देखिए टेंस का जिसका नॉलेज नहीं है तो वो ना ही वॉइस चेंज कर सकता है, ना ही नरेशन कर सकता है, ना ही वो प्रीपोजिशन सही ढंग से कर सकते हैं और ना ही करेक्ट टेंस को अप्लाई कर सकते हैं। Correct tense voice change narration के लिए तो मस्ट आपको टेंस का नॉलेज होना चाहिए। टेंस का स्पेशल वीडियो बनाऊंगा मैं, मैं समझाऊंगा और मैं यही आज नहीं तो कल से मैं टेंस की शुरुआत करने वाला हूँ। मैं डायरेक्टली जो एग्जाम में आएगा बिल्कुल वही उठाऊंगा मैं और कैसे करना है वही समझाऊंगा मैं, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, टेंस समझाऊंगा मैं। टेंस समझने के बाद ही आपको समझ में आएगा नरेशन, वॉइस चेंज, ये भी मैं प्रीवियस पेपर का कराऊंगा। अब रहती बात ये कॉम्बाइन सेंटेंस का। कॉम्बाइन सेंटेंस आपको समझ में नहीं आएगा, ये मैं कह दूंगा तो समझ में आएगा नहीं, ये जब मैं कराऊंगा, लिखाऊंगा, समझाऊंगा तब समझ में आएगा। ये बस मुंह से कह देना से आ, कुछ ऐसे होते हैं मैथ्स की तरह, बस मुंह में से कह दिया कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर आप अप्लाई कर दीजिए हो जाएगा, ऐसा नहीं है। कभी-कभी दो फॉर्मूले का यूज़ करके एक आंसर निकाला जाता है। तो बिल्कुल ये कंबाइन भी वही है, मतलब जोड़ना और किस तरह जोड़ा जाएगा वो मैं दिखाऊंगा। चॉइस द करेक्ट अल्टरनेटिव, ये देखिए, ये, ये क्वेश्चन, ये, ये हंड्रेड टेन परसेंट, ये इसको क्या बोलूँ मैं, ये hundred ten percent previous year से उठा के देता है एग्जामिनर। ये आप पंद्रह सोलह अठारह का पेपर देखेंगे तो सेम क्वेश्चन एज it is, बिल्कुल सेम, कोई चेंज नहीं, बिल्कुल सेम मिलता है। यहाँ पे देखिए ये वाला मेक सेंटेंस की बात करूँ, मेक सेंटेंस भी हंड्रेड टेन परसेंट प्रीवियस, अगला साल, अगले दो तीन चार साल पाँच साल के जो क्वेश्चन है उसके अंदर से ही दे देते हैं। आपको बिलीव नहीं होगा, मेक आउट जो आया हुआ था ये दो हज़ार बीस में आया हुआ था, टू थाउजेंड ट्वेंटी में ये क्वेश्चन पूछा गया था मेक आउट। ये ब्रिंग अप दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था, इसका भी मैं प्रूफ दिखा देना चाहता हूँ। टू थाउजेंड नाइनटीन का पेपर था मेरे पास शायद, ये देखिए ये दो हज़ार उन्नीस का पेपर है। तो यहाँ पे देखिए ब्रिंग अप दो हज़ार उन्नीस का पेपर है, ये ब्रिंग अप यहाँ भी दिया हुआ है छब्बीस नंबर में। और अभी हमने देखा यहाँ पे पच्चीस नंबर में देखिए, पच्चीस नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे भी ब्रिंग अप दिया हुआ है। तो नाइनटीन का ही पेपर, नाइनटीन का पेपर का ग्रामर ट्वेंटी वन में आ चुका, ट्वेंटी का पेपर का ग्रामर ट्वेंटी वन में आ चुका। तो आप बोलिए ट्वेंटी का पेपर का ग्रामर ट्वेंटी वन में आया, ट्वेंटी का ट्वेंटी वन में, तो अगला साल का आया कि नहीं आया? इसीलिए आप अगर दो हज़ार बाईस में एग्जाम देने जा रहे हैं तो दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस का जितना भी क्वेश्चन अभी दिखा रहा हूँ इसको करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ से क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा ही, तो इसीलिए कहता हूँ कीजिए यहाँ पे सभी। और सिर्फ यही नहीं करना है, पहले वाले पेपर जितने भी हुए थे, इसके बाद ट्रांसलेशन आता है। ट्रांसलेशन करने के लिए एक तो आपको शब्द की मीनिंग याद होनी चाहिए, प्लस टेंस का नॉलेज बहुत ज़रूरी है। बार बार कहता हूँ, ग्रामर में टेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और सिर्फ यही नहीं कि आप टेंस मालूम हो और अब बना जाइएगा हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। अप्लाई करने के लिए आपको शब्द का अर्थ भी मालूम होनी चाहिए, ठीक है। तो शब्द का अर्थ ही नहीं मालूम हो तो आप इसको नहीं बना पाइएगा, ठीक है। वर्ड का मीनिंग आपको याद होनी चाहिए। तो मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप अगर बहुत सारे student Assamese medium, Hindi medium, Bengali medium से बिलोंग्स करते हैं, बोडो मीडियम से बिलोंग्स करते हैं, वो स्टूडेंट के लिए थोड़ी बहुत समस्या आ जाती है। तो मैं उनको सजेस्ट करता हूं कि आप सबटेंस राइटिंग करें। यहाँ पे और ऑप्शन दिया गया है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिलता है कि आप सबटेंस राइटिंग करें। Sentence writing so very easy, यहाँ पे मार्क मिलेगा ही मिलेगा। छः मार्क है, पाँच मार्क तो आराम से अचीव कर सकते हैं। ये पाँच मार्क आएगा किस तरह? सबटेंस राइटिंग में मैं एक स्पेशल वीडियो बनाया हूँ, डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे दूंगा। स्पेशल वीडियो बनाया how to right, मतलब how to सबटेंस राइटिंग। मैं सबटेंस राइटिंग को कैसे लिख सकता हूँ, सबटेंस राइटिंग एग्जाम में कैसे लिखा जाता है, एक पैराग्राफ दिया जाता है, इस पैराग्राफ को पढ़ना है, इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स निकालना है, उसी को लिखना है। लेकिन सबटेंस राइटिंग में यहाँ पे बहुत सारे डेढ़ सौ वर्ड है, वन फिफ्टी वर्ड है, लेकिन आपको लिखना पड़ेगा नॉर्मली, मतलब मिनिमम मैक्सिमम से आपको फिफ्टी वर्ड के अंदर कंप्लीट करना है, हंड्रेड वर्ड ही गायब हो जाएगा। तो देखिए फिफ्टी वर्ड्स के अंदर आप उसी वर्ड को रखिएगा जो इंपॉर्टेंस हो, वो ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ स्पेशल वीडियो में, डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे दूंगा। बार बार कहता हूँ, जो भी अदर मीडियम से बिलोंग्स करते हैं, चाहे आसामीज हो, बंगाली हो, बोडो हो, उनके लिए थोड़ी असुविधा होती है इंग्लिश को लेकर, मैं जानता हूँ, मैं खुद फेस कर चुका हूँ। तो सो वो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दूंगा, आप जरूर उसको जाके देखें, पढ़ें, बनाने की कोशिश करें। और ये सबटेंस राइटिंग भी प्रीवियस पेपर से उठा के दे दिए जाते हैं, वहाँ पर मैं दिखा दिया भी हूँ। रही बात एसे राइटिंग की, तो एसे राइटिंग का स्पेशल वीडियो बहुत सारा बना हुआ है, लेकिन इसके बावजूद भी मैं चाहता हूँ कि फिर से बनाऊँ। डिसिप्लिन दे चुका था, देखिए ये भी कई बार एग्जाम में आया हुआ है। डिसिप्लिन हो गया, physical exercise, your aim in life, your daily life, कई सारे जो ऐसे हैं वो हर बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो बात हो रही डिसिप्लिन की, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। फेस्टिवल your like most कई बार एग्जाम में आया हुआ है। Your favourite game ये बहुत कम आया है, लेकिन festival your like most, discipline, physical exercise, flood in Assam बहुत बार एग्जाम में आया है, तो उसको पढ़ना बहुत जरूरी है। देखिए कुछ क्वेश्चन है ना, कई बार आते हैं एग्जाम में, तो उसको इंपॉर्टेंट मान के उसको कर लेना चाहिए। कम से कम आपको दस ऐसे तो याद होनी चाहिए। अब रही बात, बहुत सारे स्टूडेंट कहेंगे कि जो अदर मीडियम से बिलोंग्स करते हैं इंग्लिश छोड़कर, जो हिंदी है, बंगाली है, बोडो है, तो उनको थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, सर दस ऐसे राइटिंग को याद करना मेरे लिए इतना पॉसिबल है नहीं। तो देखिए आप लोगों के लिए भी स्पेशल मैं पांच ऐसे राइटिंग दूंगा, स्पेशल पांच, उसी से आएगा। आप थोड़ी सी बिलीव कर लीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा विश्वास तो करना ही पड़ता है।
अब विश्वास ही ना रहे तो कोई फ़ायदा ही नहीं रहता है, थोड़ी विश्वास करना पड़ता है। आपको पाँच ऐसे राइटिंग दिया जाएगा, लेकिन वो ईमानदारी से आपको करना है, एग्ज़ाम में याद करना है, याद करके एग्ज़ाम में उसको लिखना है। लेकिन एग्ज़ाम में लिखने से पहले, एग्ज़ाम में अब हो भी सकता है एग्ज़ाम में ना आए, एग्ज़ाम में लिखने से पहले आपको घर में प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। घर में उसी को याद करके घर में लिखिए, घर में टेस्ट दीजिए। ये जो पेपर दिखा रहा हूँ ना, आप पेपर का खुद घर में तीन घंटे लीजिए, थ्री आवर्स लीजिए, घड़ी में टाइम देख लीजिए और तीन घंटे लेकर आप खुद एग्ज़ाम दीजिए घर में। आपको बस एनालाइज करना है, आपको, आप ऐसा सोचिए कि आप एग्ज़ाम में बैठे हैं और घर में बैठे हैं कि लेकिन माहौल कैसा समझना है कि मैं एग्ज़ाम में बैठा हूँ, मुझे कुछ चीटिंग वगैरह करना नहीं है, जितना आता है ईमानदारी से लिखना है, लिख कर खुद आप मिलाइए। इसके बाद आप खुद देखिए आपको कितना मार्क मिलता है। आप मार्क फुली काउंट कीजिएगा। मैं ये नहीं कहता कि आप छः मार्क का आंसर लिखे तो सर मैं तीन मार्क काउंट करूँ, नहीं, ठीक है, आप छः मार्क लिखे हैं, अच्छी तरह लिखे हैं तो छः मार्क ही आप काउंट कीजिए, वरना आप फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी सेवेंटी परसेंट धर सकते हैं, तो ये आपकी मर्जी। इसके बाद आ जाती है जो कोई कोई स्टूडेंट है, सर मुझे ऐसे राइटिंग एग्जाम में बैठा ऐसे राइटिंग नहीं आया, तो आप लोगों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहता है कि आप स्टोरी राइटिंग लिख सकते हैं 150 वर्ड्स में। स्टोरी राइटिंग की कुछ वर्ड्स दी हुई रहती है, ये वर्ड को समझना है। जिस तरह dog with a piece of, ये जो डॉग का और वो मांस लेकर जो कहानी है, कुत्ता भागता है फिर वो पानी में उसके मांस को अपने जैसा छवि दिखता है, बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जामिनर ये क्वेश्चन मतलब ये स्टोरी राइटिंग को कई बार रिपीट किया है, आ, वो आप देखिएगा प्रीवियस पेपर, फिर आपको मालूम होगा। इसके बाद आ जाता है एक लेटर राइटिंग। That's important कि लेटर राइटिंग की भी भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट है। लेटर राइटिंग भी पाँच मार्क का रहता है एग्जाम में। आपको क्या करना है कि लेटर राइटिंग ज़्यादा से ज़्यादा फोर टाइप फोर टाइप के लेटर राइटिंग आते हैं। ये पूरा का पूरा फोर टाइप कर लेना है। ये फोर टाइप करने के बाद आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आप खुद एग्जाम में जाके आराम से लिख सकते हैं, चाहे वो कैसा भी लेटर हो। बार बार कहता हूँ फोर टाइप का लेटर आएगा। ये फोर टाइप के लेटर मैं खुद दे दूंगा वीडियो में, बना दूंगा मैं वीडियो। अगर कोई स्टूडेंट लेटर राइटिंग नहीं लिखना चाहता है तो रिपोर्ट राइटिंग लिख सकता है। रिपोर्ट राइटिंग में भी आपको कुछ हिंट्स दिए जाते हैं, जिस तरह धुबरी यहाँ पे दिया गया write a report of daily local daily the basic information given below, कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है, जगह कौन सा है धुबरी, वहाँ पे तारीख भी दे दिया गया है, इतने तारीख को दस तीन दो हज़ार इक्कीस में हैवी स्टॉर्म फ्रॉम, अब बहुत ही तूफान आया था, स्टॉर्म बहुत ही तूफान आया, टाइम दे दिया गया है। तूफान तूफान जो आया था ये जो हवाएँ चली थी, तूफान आता है, पेड़ पौधे गिर जाते हैं, बहुत सारा डिस्ट्रॉयड हो जाता है फसलें, आप जानते हैं कि तो यही बोला गया सराउंडिंग एरिया जो है इफ़ेक्टेड हुआ था, वहाँ के एरिया जो है बहुत इफेक्ट हो चुका है। इफेक्ट होगा ही, तूफान आप स्टॉर्म आने से तो होगा ही भाई, ये जाहिर सी बात है। तो वो आपको सजा कर लिखना है बिल्कुल। और ये रिपोर्ट राइटिंग भी मैं दिखा दूंगा डेमो के तौर पे, दो चार रिपोर्ट राइटिंग है मेरे पास, वो लिखा हुआ है, वो दिखा दूंगा मैं, आपको समझ में आ जाएगा। बाद में आता है इंपॉर्टेंट रोल की पैसेज है, पैसेज को पढ़ना है, इस पैसेज को आराम से पढ़ना है। पढ़ने के बाद कुछ क्वेश्चन दिए जाते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर इसी पैसेज के अंदर ही रहता है, तो ये आपको लिखना है। ये तो हम क्लास टू थ्री फोर में कर चुके हैं, तो आपको ये आती होगी, इसमें कोई असुविधा या प्रॉब्लम होना ही नहीं चाहिए। पैसेज दो रहते हैं, दस मार्क का पैसेज है, आशा करता हूँ आप दस मार्क आराम से अचीव करेंगे। इंग्लिश में पास करना बहुत ही ईजी है, प्लस मार्क भी आप अच्छे तरह ला सकते हैं। ग्रामर की थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। पैसेज राइटिंग में दस मार्क मिल जाता है, आपका सप्लीमेंट्री में दस मार्क मिल जाता है, सप्लीमेंट्री हंड्रेड परसेंट आ जाता है। ग्रामर में कम से कम तीस चालीस मार्क के ग्रामर आते हैं, थर्टी मार्क ग्रामर का है, पचास साठ मार्क आपको दस मार्क स्कूल से दिए जाते हैं, तो आपको सिक्सटी सेवेंटी मार्क आराम से अचीव हो जाता है। वे मतलब विदाउट क्वेश्चन आंसर, आपको क्वेश्चन आंसर इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है, इसके बावजूद भी आप सिक्सटी मार्क आराम से ला सकते हैं। लेकिन आप जब क्वेश्चन आंसर का पूरा कर लेते हैं तो आपको ninety five, ninety nine, ninety six, ninety, eighty five लाने से कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और इसलिए कहता हूँ, देखिए आप अगर लाइक करते हैं ना, हमें भी मोटिवेशन मिलता है, हम इस तब सोचते हैं बच्चे को पसंद आ रहा है, बनाना चाहिए वीडियो। एग्जाम में किस तरह पढ़ना है इसके ऊपर स्पेशल एक वीडियो बनाना चाहता हूँ मैं, कि आप कम समय में ज़्यादा मार्क कैसे लाए। एक वीडियो बनेगा शॉर्ट टाइम में स्टडी, स्मार्ट स्टडी कैसे करें। सो बाय the way, ये जो वीडियो मैं बनाना चाहता हूँ शॉर्ट टाइम में स्मार्ट स्टडी कैसे करें, तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। So bye bye, take care.